हेलो व्यूअर्स, आप सबका स्वागत है Phenix Bay Legal चैनल में। तो आज का जो ये वीडियो है, रिक्वेस्टेड वीडियो है मेरे बहुत अच्छे सब्सक्राइबर का, श्री कृष्णधर श्री जी का, और इन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि मैम सेक्शन 17 जो Limitation Act है, जहाँ पे Fraud के ग्राउंड पर Limitation Period ऑफ हो जाता है, उस पर आप एक वीडियो बनाइए। तो कैसे मैं इस, इस रिक्वेस्ट को मैं आ, दरकिनार कर सकती हूँ, तो मैंने रिक्वेस्ट को माना और मैंने ये वीडियो किशन जी बनाया एंड मैंने एक judgement को इसमें कोट करके बनाया एंड मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं आप इस judgement के बारे पे ही आ, पूछ रहे थे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी कि मेरे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे हम SUPREME COURT के जो जजमेंट्स होते हैं और ख़ासकर सीपीसी के जो प्रोविजंस होते हैं उसको बहुत ही सिंपल बेसिक लैंग्वेज में हम बताने की कोशिश करते हैं हिंदी पे, तो knowledge को स्प्रेड कीजिए। साथ ही साथ में मैं Phenix Bay Legal के बारे में बता देना चाहूँगी। Phenix Bay Legal जो है वो खासकर जो फर्स्ट जनरेशन LAWYERS जो हैं हम उनके लिए काम करते हैं। हाँ, उनको हम मेंटोरशिप प्रोवाइड करवाते हैं, कैरियर गाइडेंस जो होता है, कैरियर सपोर्ट जो होता है वो हम उनको प्रोवाइड करवाते हैं। जो लीगल फॉर्मेट्स है वो हम हमारे वहाँ पे दिया जाता है। साथ ही साथ बहुत सारे कोर्सेज़ के साथ में आ जाते हैं जो एक law की प्रैक्टिस के लिए ज़रूरत होती है, चाहे वो ड्राफ्टिंग को लेकर हो या court के प्रैक्टिस प्रोसीजर्स को जानने की हो। साथ ही साथ में हम इंटर्नशिप भी देते हैं और साथ में इन कोर्सेज़ के साथ में हम जॉब प्लेसमेंट भी देते हैं, गारंटी भी देते हैं। और अगर किसी कारण से हम नहीं करा पाए तो हम रिफंड की बात भी करते हैं, मनी बैक भी करते हैं। तो कम्प्लीटली एक सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड करवाते हैं जो एक फर्स्ट जनरेशन LAWYERS की ज़रूरत होता है। तो आपके जानकार में कोई फर्स्ट जनरेशन LAWYER मतलब वो होते हैं जो पहली बार जो जिनके ख़ानदान में कोई पहला बार LAWYER बना है, तो जानते हैं और उनको सपोर्ट की ज़रूरत है या फिर किसी तरह गाइडेंस की ज़रूरत है, तो आप हमारे बारे में बता सकते हो। सब चीज़ का जो डिटेल्स है, एक कॉन्टैक्ट नंबर भी डाला गया है, तो वो अगर आप उस नंबर पे कॉल करते हो तो आपको सारी डिटेल्स जो भी चीज़ के बारे में चाहिए वो अच्छी तरह से बता दी जाएगी। साथ ही साथ में क्योंकि हमारा लिटिगेशन है तो अगर किसी भी केस के लिए आपको कोई डाउट्स है, आप उसका बारे में कंसल्टेशन देना चाहते हैं, लेना चाहते हैं या फिर सेकंड ओपिनियन लेना चाहते हैं तो भी आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सेक्शन 17 ऑफ Limitation Act, सबसे पहले हम इस पे जाएँगे। देखिए, जब भी हम सिविल सूट फाइल करते हैं, आमतौर जितने भी हम सिविल सूट फाइल करें, जिस भी टाइप के हम सिविल सूट फाइल करते हो, यूजली उसका जो Limitation Period जो होता है वो तीन साल का होता है। बहुत सारे केसेस का वो टाइम पीरियड थोड़ा अलग अलग होता है, लेकिन मुख्यतः अगर मैं बोलूँ ninety percent type of cases का अगर हम बोले तो वो तीन साल ही रहता है, जिसके तहत हम सिविल सूट फाइल कर सकते हैं। बारह साल होता है जहाँ एडवर्स पोजीशन की बात आ जाती है, लेकिन अधिकतर बाकी सारे केसेस में आपका तीन साल मैक्सिमम तो चलता ही है।
उस केसेस में क्या होता है, और अगर आप तीन साल के अंदर में केसेस नहीं फाइल करो, उसके बाद में अगर आप फाइल करो तो आपको Limitation Act का सेक्शन फाइव का जो एप्लीकेशन होता है उसकी मदद लेनी पड़ती है, और उसमें आपको ऑब्वियसली ग्राउंड दिखाना पड़ता है कि आपने क्यों आप लेट से फाइल कर रहे हो। इसी Limitation Act पे एक सेक्शन है, सेक्शन 17। ये जो सेक्शन 17 है, ये जो वो जो तीन साल का जो Limitation Period जो होता है, इसको थोड़ा सा डिफरेंट अप्रोच लेता है। तो तीन साल का पीरियड तो अभी भी है, लेकिन इसका अप्रोच डिफरेंट होता है। इसके तहत में आपका तीन साल का पीरियड तब स्टार्ट होगा जब आपके knowledge में Fraud आता है, है ना। फॉर एग्जाम्पल, अगर सेल डीड को लेकर कोई Fraud हुआ है, आपने कोई ज़मीन खरीदी, सेल डीड लेकर आपने खरीदी और आपको चार पाँच साल के बाद पता चला कि वो ज़मीन तो उसने किसी और को भी बेच दी है, तो Fraud हुआ आपके साथ में। लेकिन ये पता आपको चला पाँच साल के बाद, आपने जब ज़मीन खरीदी, समझिए 2001 में खरीदी, आपको पता चला चला 2006 में। तो अगर हम जनरल Limitation Act के हिसाब से जाते तो आपको भैया 2001 में अगर उसने किसी और को बेचा था तो आपको 2003 तक तो court में आ जाना चाहिए था। लेकिन क्योंकि ये Fraud का मामला था, आपके knowledge में ही आया ये बात 2007 में, तब आपका जो Limitation Period जो तीन साल का जो होगा वो स्टार्ट होगा from the year of 2007, 2007, 2008, 2009 तक आपको वो तीन साल पीरियड चलेगा। That is what the section 17 of Limitation Act. इस सेक्शन 17 ऑफ Limitation Act को SUPREME COURT के एक judgement में बहुत अच्छी तरीके से डिफाइन किया गया, मतलब one of the landmark judgments है। आ, दो जजेस बेंच का judgement था ये, जजेस दोनों जजेस का अलग अलग ओपिनियन भी इस पे हुआ और ये मैटर फिर सुप्रीम चीफ जस्टिस के पास से जाकर भी आया था। It's a very good judgment, it's a very relevant judgment. तो चलिए हम आते हैं उस judgement पे जहाँ पे judgement को अच्छी तरह से समझाया गया है। जो केस है उसका नाम है SARANPAL KAUR versus PRADUMAN SINGH CHANDHOK and others, ठीक है। इसका स्पेशल PETITION नंबर है 27794 ऑफ 2016। इसका भी डिटेल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो अगर मैं फैक्ट्स ऑफ द केस पे जाऊं इसका, तो फैक्ट्स ऑफ द केस जो बेसिकली ये सेल डीड को लेकर ही कहीं ना कहीं था। इस पे बहुत ज़्यादा डिटेल में तो मैं नहीं जाऊंगी इसके फैक्ट्स ऑफ द केस में, क्योंकि वो थोड़ा सा आ, मामला जब हम law के बारे में बात करते हैं, इंटरप्रिटेशन ऑफ law के बारे में बात करते हैं, तो फैक्ट्स फिर उतना मायने नहीं रखता है। ये judgement रिजेक्शन ऑफ प्लेंट को लेकर जो ऑर्डर सेवन रूल इलेवन की जो बात होती है civil SUIT में, उसको लेकर भी ये judgement बहुत रेलिवेंट हो जाता है। पर चलिए वो तो मैं इसमें इस वीडियो पर नहीं ले रही हूँ, क्योंकि जब आप judgement पढ़ेंगे तो judgement काफ़ी लंबा judgement है और इसमें दो पर्टिकुलर सेक्शंस की बात हुई है, ऑर्डर सेवन रूल इलेवन की बात हुई है और सेक्शन सेवनटीन ऑफ Limitation Act की बात हुई है। तो क्योंकि रिक्वेस्टेड वीडियो था तो मैं सेक्शन सेवनटीन को ही ले रही हूँ, क्योंकि अगर ऑर्डर सेवन रूल सेवनटीन को ले लूँगी तो वो फिर थोड़ा सा मैटर, एक तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी वो फील होगा। तो आज का कॉन्सेंट्रेशन सिर्फ ऑर्डर सेवनटीन पे है। अगर आपको लग रहा है ऑर्डर सेवन रूल इलेवन पे भी बनाओ, रिजेक्शन ऑफ प्लेन पे भी बनाओ, इसी judgement पे, तो मैं बिल्कुल बना दूंगी। तो चलिए आते हैं। तो इस judgement का अगर हम पैरा टेन से अगर हम पढ़ना शुरू करते हैं, जहाँ पे court का जो ओपिनियन स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो court ने बोला है मैं पढ़ देती हूँ। As per Schedule of the Limitation Act, in a suit for declaration where Article 5, 56 and 57 do not apply, the plaint should be filed within a period of 3 years when the right to sue first accrues. जैसे मैंने आपको पहले वीडियो के साथ में बोला कि कोई भी सिविल सूट फाइल करने का जो टाइम पीरियड हमारे पास Limitation Period में जो दिया गया है वो तीन साल का ही है। On applying Article 58 to the prayer for declaration that the sale deed dated 23rd August 1969 is invalid, the suit filed after 42 years on 27th March 2020 is clearly barred by limitation. तो जो ये केस का जो फैक्ट को लेकर उन्होंने बोला कि इस केस में तो बयालीस तीन साल में फाइल करना होता है, लेकिन ये केस जो फाइल हुआ सेल डीड को लेके वो बयालीस साल के बाद में फाइल हुआ है। However, though not adverted to in the impugned order of the division bench and the order of the single judge of the High Court, it is apparent that the plaint for the purpose of de- decree of declaration that the sale deed dated 23rd August 1969 is invalid relies on section 17 of the Limitation Act, which deals with the effect of fraud and mistake. तो यहाँ पे court ने उस फैक्ट्स को बोलते हुए साथ में ये बोला है कि लेकिन इस केस में इन्होंने सेक्शन 17 ऑफ Limitation Act की हेल्प ली है इस केस फाइल करने में, क्योंकि लिमिटेशन तो अभी से तीन साल तो है ही नहीं इसमें, ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा ही। तो क्या है सेक्शन 17? तो यहाँ पे court ने सेक्शन 17 ऑफ Limitation Act को लिखा है। Section 17 of the Limitation Act deals with the effect of fraud and mistakes and reads. जो सेक्शन 17 है वो Fraud और मिस्टेक्स को लेकर बनता है Limitation Act में। आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। Effects of frauds और mistake, where in the case of any suit or application for which a period of limitation is prescribed by this act, the suit or applicable application is based upon the fraud of the defendant or the respondent or his agent. The knowledge of the right or title on which a suit or application is founded is concealed by the fraud of any such person or aforesaid, or the suit or application is for relief from the consequences of a mistake, or any document necessary to establish the right of the plaintiff or applicant has been fraudulently concealed from him. The period of limitation shall not begin to run until the plaintiff or applicant has discovered the fraud or the mistake or court with reasonable diligence have discovered it, or in the case of concealed document until the plaintiff or the applicant first had the means of producing the concealed document or compelling its production. तो यहाँ पे court ने बोला है कि जो सेक्शन 17 है यहाँ पे बताया गया है कि जब भी Fraud हुआ है तो जो लिमिटेशन का जो पीरियड है वो जब Fraud आपके knowledge पे आया है, प्लेंटिफ के knowledge में आया है कि डिफेंडेंट ने मेरे साथ में Fraud किया है या मिस्टेक किया है, जो दिन आपके knowledge में आया है उस दिन से Limitation Period जो तीन साल का है वो स्टार्ट होगी। साथ ही साथ में उन्होंने एक वर्ड भी यूज़ किया, डिलीजेंस।
मतलब वो आप जब भी ये बात बोल रहे हो कि Fraud आपके साथ में हुई है या मिस्टेक आपके साथ में हुई है, ये कैसे आपको पता चला है, what is the factor. Obviously कोई डॉक्यूमेंट आपके पास में आई होगी, आपने पता किया होगा, ड्यू डिलीजेंस किया होगा, तब जाकर आपके वो knowledge में आई है। और यहाँ पे ये ड्यू डिलीजेंस की बात क्यों क्यों गई है, क्योंकि यही चीज़ आप जब अपने सूट फाइल कर रहे हो वहाँ पर आपको बताने की ज़रूरत पड़ती है, तभी जाकर आप सेक्शन 17 ऑफ Limitation Act का, अ, यूज़ कर सकते हो, उसका बेनिफिट तभी ले सकते हो। तो जो डिलीजेंस की बात यहाँ पे की गई है वो यही बोला गया है। डिलीजेंस को भी यहाँ पे बहुत अच्छे से court ने डिफाइन किया है। The general principle which also manifests itself in section 17 of the Limitation Act is that every person is presumed to know his own legal right and title in the property. And if he does not take care of his own right and title to the property, the time for filing the suit based on such a right or title to the property is not prevented from running against him. The provision of section 17 subclause 1 embody fundamental principle of justice and equity, viz. that a party should not be penalized for fall, failing to adopt legal proceeding when the facts of the documents have been willfully concealed from him, and also that party who had acted fraudulently should not be given the benefit of limitation running in his favor by virtue of such fraud. तो बेसिकली यहाँ पे court ने यही बोला है कि जो Limitation Act का रीज़न ये दिया गया था कि आपको अपने अधिकार मालूम होना चाहिए और आपके अपने अधिकारों का अगर हनन हो रहा है तो एक समय सीमा के अंदर पे ही आप court पे आइए। लेकिन जो सेक्शन 17 सब क्लॉज 1 है उसका रीज़न ये दिया गया है कि अगर आपके साथ में कुछ Fraud हो गया, आपको पता ही नहीं चल रहा है कि आपका जो लीगल राइट का हनन हुआ है, तो वो आपके बेनिफिट पे होना चाहिए और जो जिसने आपके साथ में गलत किया है उसके बेनिफिट पे नहीं होना चाहिए। इसीलिए knowledge की बात की है, जैसे ही आपको पता चलता है कि आपके साथ में गलत हुआ है, Fraud हुआ है, तब आपको आकर, तब से ही आपका Limitation Period स्टार्ट होगा, वो बेनिफिट आपको दिया जाएगा। <coughs> और जो डिफेंडेंट है जिसने आपके साथ में गलत किया है, Fraud किया है, आ, उनको ये Limitation Act का जो 3 साल का बेनिफिट नहीं लेने दिया जाएगा। लेकिन इसमें आपको court ने ये भी बोला है कि however it is important to remember that section 17 does not defer the starting point of limitation merely because the defendant has committed a fraud. बात वही है, Limitation Period द मोमेंट आपको Fraud पता चलती है तब से स्टार्ट हो जाती है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि आप कैसे court को बताओगे कि आपका Limitation Act कब से स्टार्ट होगा। आपने तो बोला मेरे साथ तो Fraud हुआ था, ठीक है, लेकिन आपको कब पता चला और आपको जो पता चला कैसे पता चला, तो डिलीजेंस की बात यहाँ पर आती है। तो यहाँ पर जो डिलीजेंस की जो बात होती है तब इस पर court ने बोला है कि आपके हाथ में डॉक्यूमेंट होना चाहिए, क्योंकि जो Fraud हुआ है ऑब्वियसली वो कहीं ना कहीं पर डॉक्यूमेंट्री ट्रेल छोड़ता ही होगा, तो आपको वो डॉक्यूमेंट court में प्रस्तुत करने की ज़रूरत होती है। जस्ट बिकॉज आपने किसी से पता किया, हेयर से बात होती है, वो court नहीं मानता है, ठीक है। आपको दिखाना पड़ेगा कि ये डेट में मेरे हाथ में सर्टिफाइड कॉपी आई और मुझे पता चला कि भैया ये इसने तो भैया इस सेल डीड और किसी को करके रखी, तो जो date of receiving your certified copy जो होगा आपको जब मिला है तब से आपका Limitation Period स्टार्ट होगा। दैट इज व्हाट ये सेक्शन 71 में बेनिफिट लेने की बात कही गई है।
जो पैरा 11 है यहाँ पे बोलेगा therefore in the event of plaintiff makes out a case that falls within any or more of the uh, four clauses to section, uh, subsection 1 to section 17 of the Limitation Act, the period limitation of filing of the suit shall not begin to run until the plaintiff applicant uh, has the means of producing the concealed document or compelling its production a fortiori. That means has discovered the fraud. आपने जैसे ही Fraud discover किया, कैसे discover किया, मुझे पता चला इसने सेल डीड कर दिया किसी और को, मैंने सर्टिफाइड कॉपी उसकी अप्लाई करी, मेरे हाथ में वो सर्टिफाइड कॉपी आ गया, मैंने देख लिया कि हाँ इसने किया ही किया, मेरे पास वो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ आ गया, तो जब the date of receiving it आपका वो स्टार्ट हो जाता है, राइट। और ये आपको court में दिखाना भी पड़ता है। सो देयरफॉर सेक्शन 17 का जो यूज़ है वो आप कर सकते हो जहाँ पे Fraud हुआ है और आपका Limitation का टाइम उस टाइम से स्टार्ट होता है from the discovery of the fraud. But remember you need to have a documentary evidence in your effect ताकि आप court को वो प्रूव कर सको। तो आई होप यू बस आपको आज के मेरे वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video.